So hello everyone, this is CA Sanidhya Saraf, your friend, mentor and coach. So कैसे हैं आप? उम्मीद कर रहा हूँ कि आप अच्छे हैं और आपकी प्रिपरेशंस अच्छी चल रही है, right? So in this particular video हम लोग सेवन टिप्स शेयर करने वाले हैं आपके साथ कि इन सात टिप्स को फॉलो करके सर आप Audit Law में सिक्सटी प्लस ला सकते हो, बहुत आराम से ला सकते हो। सात बातों का आपको ध्यान रखना है। तो मंत्रा नंबर वन, पॉइंट नंबर वन, सबसे पहले कॉन्सेप्ट को समझ लो सिंपल भाषा में। इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट यार कि कॉन्सेप्ट को ना तुम सिंपल भाषा में समझो, ठीक है ना? सिंपल भाषा में, अपने मदर लैंग्वेज में समझो। सिर्फ अंग्रेजी में समझने से कुछ नहीं होगा, कॉन्सेप्ट को सिंपल भाषा में अपने मदर लैंग्वेज लैंग्वेज में समझो, ताकि वो जो फ्लो कॉन्सेप्ट है वो सीधा तुम्हारे दिमाग में जाए, वो कॉन्सेप्ट सीधा तुम्हारे भेजा में जाए। तो भाई सीधा पढ़ना स्टार्ट करोगे, रैंडमली पढ़ना स्टार्ट करोगे, कुछ भी नहीं होने वाला। कॉन्सेप्ट को समझना है और ज़्यादा टेक्निकल वे में नहीं, सिंपल सरल भाषा में समझना है। उसके बाद अपने को इंश्योर करना है कि एग्जाम तक अपने पाँच से छह बार रिवीजन हो जाए, जिसमें first revision should be the best revision. अब कैसे इंश्योर करेंगे सर कि अपन पाँच से छह रिवीजन कर सकें? तो अपने को समरी अभी से बना के चलनी है, अपने को कीवर्ड्स अभी से मार्क करके चलना है, हर प्रोविजन का जिस्ट अपने मदर लैंग्वेज में लिख लेना है, या हर प्रोविजन का जिस्ट अपने मदर लैंग्वेज में कंपाइल कर लेना है। लेटर ऑन आपको ना सिर्फ उस पार्टिकुलर जिस्ट को देखना है, आपको पूरे प्रोविजन को नहीं देखना है। उसके अलावा Audit Law के अंदर मेरे जो मेरे जो रिविजनरी वॉइस क्लिप्स होने वाले हैं, मेरे जो रिविजनरी वीडियोज होने वाले हैं, वो भी आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली है, so that you can revise the syllabus at least five to six times. उसके बाद थर्ड थिंग सर, आपको रिटन प्रैक्टिस करनी है। ये चीज़ आप भूल जाते हैं कि आपको एग्जाम में लिखना है, आप सिर्फ Audit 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 में लग जाते हैं। आप तो प्रैक्टिकल सब्जेक्ट का भी Audit कर रहे होते हैं, Audit Law तो भूल ही जाओ। तो याद रखना कि आपको रिटन प्रैक्टिस करना है, it is very very important. चौथी चीज़ सर, आपको टेस्ट देनी है। टेस्ट का इंपॉर्टेंस समझो यार। बचपन में आप बहुत अच्छे मार्क्स लाते थे क्योंकि आप लोग टेस्ट देते थे, अब आपने टेस्ट देना बंद कर दिया है। प्लीज़ मेक श्योर आप लोग जितने हो सके उतने टेस्ट दे रहे हो, चैप्टर वाइज टेस्ट दे रहे हो, हंड्रेड मार्क टेस्ट दे रहे हो, जितना हो सके उतना दे रहे हो, प्रॉपरली इवैल्यूएट करा रहे हो, ऐसे फॉर्मेट में टेस्ट दे रहे हो। और टेस्ट देने के लिए अपना खुद का एक प्लेटफॉर्म अवेलेबल है, apnamentor.com, जो कि आपको बेस्ट प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है for giving test in the entire country. उसके बाद यार आप जिस भी टीचर से कोचिंग ले रहे हो, इंक्लूडिंग मी, जिस भी टीचर से कोचिंग ले रहे हो, give importance to the ICAI material also, उसको भी अपने को इज्जत देनी है। जब भी टीचर का पढ़ाया हुआ कंप्लीट हो जाएगा तो एक बार अपने को आईसीएआई मटेरियल देखना है। ज़्यादा करने का टाइम ना भी मिले तो हर चैप्टर में कुछ इलस्ट्रेशंस होता है, चैप्टर के एंड में कुछ क्वेश्चंस होते हैं, एटलीस्ट उतना देख लेना है। और अगर आईसीएआई के मटेरियल में कुछ एक्स्ट्रा दिखे जिसमें you know कुछ एडिशनल दिख रहा है, चार पांच पॉइंट वगैरह का कोई क्वेश्चन दिख रहा है, तो उसको भी मार्क करके अपने को साथ साथ कर लेना है। अगली चीज सर याद रखिएगा, आप जितना भी मेहनत कर लें, आप जितना भी पढ़ लें, 1.5 डेज आपके लिए मेन होने वाला है। मतलब कहते हैं ना यार, तुम कितना भी पढ़ लो दो साल में, तीन साल साल में, तुम अगर 1.5 डेज में प्रॉपर्ली चीज़ों को रिवाइज नहीं कर पाए ना, तुम्हारा सारा मेहनत फेल हो जाएगा। लेकिन अगर तुम 1.5 डेज में चीज़ों को अच्छे से समेट पाए ना, तो तुम्हारा सारा मेहनत कामयाब हो जाएगा। तो तुम उस 1.5 डेज की तैयारी अभी से शुरू कर दो, 1.5 डेज के भरोसे मत छोड़ो, 1.5 डेज की तैयारी अभी से शुरू कर दो।
अभी से सोचो कि भाई मैं आ, कैसे अपने सिलेबस को इतना कंसाइज कर सकता हूँ, इतना कंडेंस कर सकता हूँ कि 1.5 डेज में मेरा रिवाइज हो जाए। एग्जाम से पहले demo mock test environment create करो कि भाई दो दिन बाद मेरा एग्जाम है और दो दिन के अंदर मेरे को पढ़ के एग्जाम देना है। तो इस तरीके से 1.5 डेज की तैयारी अभी से शुरू कर दें। एंड फाइनली सिर्फ कॉन्सेप्ट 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 पढ़ने से कुछ नहीं होगा सर जी, प्रेजेंटेशन एंड इंटरलिंकिंग पे काम करना होगा। प्रोफेशनल एग्जाम्स में presentation plays a very very important role, CA exam में presentation plays a very very important role. तो आपको प्रेजेंटेशन में ध्यान देना होगा, देखना होगा कि यार इंस्टीट्यूट क्या चाहता है अपने से, इंस्टीट्यूट का प्रेजेंटेशन का रिक्वायरमेंट क्या है। तो प्रेजेंटेशन पे काम करना होगा। अपने क्लासेस के अंदर भी अपन प्रेजेंटेशन पे बहुत काम करते हैं और साथ ही साथ interlinking aspects are very important. तो अपने को इन सब्जेक्ट्स लाइक Audit इंटरलिंकिंग में काम करना होगा कि कौन सा टॉपिक किस टॉपिक से कनेक्टेड है, कौन से दो टॉपिक्स आपस में साथ में रेफर हो सकते हैं, कौन से दो टॉपिक्स आपस में साथ में कोरिलेट हो सकते हैं। तो इन सारी बातों का सर ध्यान रखना पड़ेगा। तो ये सात चीज़ें आप फॉलो करोगे तो definitely it is going to help you out to get sixty और seventy marks in audit and law, right. So ये सात बातें एकदम कहीं रजिस्टर में लिख के रख लो कि सर मेरे को ये सात चीज़ें फॉलो करनी है एंड डेफिनेटली मेरे को Audit Law में बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे। अगर आपको दिक्कत हो रही है, आपको लगता है कि यार Audit Law में बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा है पढ़ने में, so in that situation you can go for the fast track courses and पचास साठ घंटे में पूरा Audit Law आप एक बार खत्म कर सकते हो in the fast track course, right. So that is one option that you have. So all the very best, love you all, take care, do follow these tips and make sure that you pass the examination with flying colors.